अगर आप लोगों का भी कोई भी जमीन प्रॉपर्टी से संबंधित सवाल है तो आप ज्वाइन बटन से ज्वाइन करने के बाद जो आप हमसे बात कर सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं। अगर आप अर्जेंट में जवाब चाहते हैं, नहीं तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, वीडियो के माध्यम से जो है आपको जवाब देने का प्रयास करेंगे। अभी देखें रमेश कुमार जी पूछ रहे हैं कि सर जमीन जो है वो इनका जो है सिम्मी है और लेकिन उसका कोई पर्चा नहीं कटा है, कट रहा है, इस इसके लिए क्या करना होगा, सर्वे कैसे होगा। देखिए सी ओ साहब को आवेदन कीजिए और सबसे पहला काम, और वो क्या कहते हैं जो वो कहेंगे उन, उन उन्हीं के अनुसार जो है आपका काम हो सकता है। तो आप जो है सी ओ साहब से मिलिए, सी ओ साहब के पास आवेदन कीजिए और सारा बात रखिए। अगला सवाल देखते हैं, ये पूछ रहे हैं कि सर जमीन का जो सर्वे कहाँ पर होता है, अंचल में या डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में? अभी डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में हो रहा है, ठीक है। आप अभी जो हो रहा है ना सर्वे वो डिस्ट्रिक्ट कार्यालय में हो रहा है, तो इसलिए इनका था कि कंफर्म कीजिए, तो हम आपको कंफर्म कर दिए। अभी अंचल में नहीं हो रहा, अभी डिस्ट्रिक्ट कार्यालय में। अंचल से रिपोर्ट मांगा जाएगा पहले, और वो सारा काम अभी डिस्ट्रिक्ट कार्यालय में हो रहा है। अगला सवाल है कि सर मेरे दादाजी ने जो है सालों पहले आठ एकड़ जमीन कुछ गरीब परिवार की दान कर दिया था, जिसमें कुछ लोग तो अभी भी खेती कर रहे हैं, पर एक उसका दो परिवार अब जो है वो गांव छोड़कर चला गया है और उस जमीन पर दूसरा लोग जो है कब्जा किया हुआ है, तो क्या उस जमीन पर हमारा अधिकार हो सकता है? आप भी देखिए दान जो जो किए होंगे ना, दान का अगर पेपर होगा, ठीक है, दान का अगर पेपर होगा आ, तो ठीक है, तब दिक्कत हो, हो सकती है। पुराना पेपर होगा, जमाबंदी कायम होगा, रसीद कट रहा होगा तो दिक्कत हो सकती है। नहीं, सिर्फ कब्जा है और आपके पास वैलिड पेपर है तो आप कोशिश करें उसका रसीद कटा लें। अगर रसीद आपके नाम से कट रहा है ना तो आपका हंड्रेड परसेंट अधिकार होगा, सौ प्रतिशत। अगला सवाल है, अनिल कुमार जी पूछ रहे हैं सर मेरा जो है पुराना नक्शा में है और नया नक्शा में जो है कुछ कटा हुआ है, तो उस उससे आपस जो है वापस ला सकता हूँ, बताइए। बिल्कुल ला सकते हैं, ठीक है। वो भू मानचित्र विभाग से आप कांटेक्ट कीजिए, ठीक है, और आ, उसका पूरा डिटेल बताइए। और ये जो है ना आप पहले ए डी एम के पास आवेदन कर दीजिए एक बार आ, कि ये सारा जो है आ, ऐसा हो गया है। डायरेक्ट आप वहाँ पे ही आवेदन करें, वहाँ से सारा आपको जो है रास्ता मिल जाएगा और आप जो है इजीली कर सकते हैं, ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। होता है मतलब, लेकिन आपको एक पेपर मिल जाएगा मतलब तुरंत, लेकिन तुरंत नक्शा में वो जो है ना उसमें चेंज होने में थोड़ा सा समय लग जाता है।
ये जो है ना तपेश कुमार पूछ रहे हैं, सर मेरे दादाजी सरकारी जमीन में जो है करीब सत्तर साल घर बना हुआ है और जमीन का वास्तविक पर्चा जो है बनवा लिया है, सर इन्होंने बोल रहे हैं, या कोई दूसरा आदमी है तो मेरे नाम से कैसे होगा। देखिए वास्तविक पर्चा है बना हुआ ना, तो वास्तविक पर्चा जो पर्चा आपका बना हुआ है तो दूसरे नाम से जो है, और जिनके नाम से है और आप उनके अगर वंशज हैं और आपके नाम पे भी कोई जमीन नहीं है तो वो आपके नाम पे ट्रांसफर हो जाएगा, आप रसीद उसका कटाने लगेंगे। लेकिन अगर जो है आपके पास अब जमीन है अपने नाम का, तो फिर आप जो है आपको ये वास्तविक पर्चा वाला जमीन अपने नाम पे करवाने में दिक्कत आ जाएगा। तो इसके लिए आप ऐसे सी ओ को आवेदन कर सकते हैं, उन्हीं को पावर ये सब करने का, तो वो आपको सजेस्ट करेंगे, सही राय देंगे कि आपका क्या हो सकता है। तो आप जो है ये सारा बात लिख के सी ओ के पास एक बार आवेदन करें, सी ओ साहब से मिलें और उनको सारा समस्या बताएं, तो हो सकता है कि आपका काम वहां से सॉर्ट आउट हो जाए। अगला ये विक्रम यादव पूछ रहे हैं, सर मेरे पिताजी के नाम से जो है एवं आ, साथ है और उसी दस्तावेज पे जो है एक मेरा ही परिवार के चाचा ने दोनों आदमी आ, के नाम से जमीन उन्नीस सौ उनहत्तर में रजिस्ट्री हुआ था, जिसका दस्तावेज में जो है चाचा के पास है और अभी तक दाखिल खारिज नहीं हुआ है। ठीक है, तो उनकी मृत्यु हो गया, मगर जमीन पर जो है दखल कब्ज हम ही दोनों के परिवार के जोत में है, पर उनका जो बेटा लोग है दस्तावेज मांगने पर नहीं दे रहा है। सर अब मैं क्या करूं? देखिए आपको अगर खाता खाता खेसरा और जिसने लिखा है वो मालूम है ना, तो दस्तावेज आप निक, उसका नकल निकलवा लीजिए। ठीक है, नकल मिल जाएगा आपको, और नकल निकालने के बाद जो है आप उसको ऑनलाइन कर दीजिए। ठीक है, ऑनलाइन कर दीजिए, वो नकल आप निकाल लीजिए, डुप्लीकेट कॉपी जो है निकाल सकते हैं। ऑनलाइन करने के बाद उसका दाखिल खारिज करा लीजिए। देखिए दाखिल खारिज लोग नहीं समझते हैं, इनको लगता है ना कि रजिस्ट्री करवा लिए तो जमीन मेरी। हाँ, जम रजिस्ट्री करा कराना एक प्रमाण है कि आपने उस जमीन का अब आपको मालिकाना हक मिल गया, लेकिन सरकार के साथ सामने प्रूफ करने का तरीका यही है दाखिल खारिज। आपको आपका आपके नाम से रजिस्ट्री हो गया तो इसका मतलब आपका जमीन हो गया, इस ये तो बिल्कुल सही बात है। ठीक है, लेकिन लेकिन जमीन तब तक आप सरकार के पा, पास जो है आपके पास प्रमाण नहीं है कि वो आपकी जमीन है, बात को आप समझ रहे हैं ना। तो उसके लिए जो तरीका होता है वो अंचल कार्यालय में दाखिल खारिज होता है। और जो लोग नहीं समझते हैं, सोचते हैं कि ये रजिस्ट्री करवा लिए ठीक है, अब मेरा जमीन हो गया, जमीन भी यूज करते हैं, अब फिर इसी के चलते सर्वे में समस्या हो जाता है। तो विक्रम जी इसको जरूर सुधार कीजिए और इसका जो है नकल जहां रजिस्ट्री ऑफिस है वहां से आप निकलवा लीजिए।
अगला सवाल जो है रवि शंकर जी पूछ रहे हैं, सर जी मेरा सवाल ये है कि मेरे फादर तीन भाई थे और मेरा बंटवारा उन्नीस सौ पैंसठ के सर्वे में जो है खेसरा बाईस जो है बांट कर तीन तीन भाग जो है कर दखल कर दिया, ठीक है, लेकिन जमाबंदी जो है वो अंकल के नाम से नाम पर एक घर पर ही जो है चल रहा है, जबकि तीनों लोग का जो है डेथ दस ईयर पहले हो चुका है, ठीक है। अपना खाता अलग करने के लिए जो है करना चाहता हूँ, दो पार्टी जो है मोटेशन कराता है। तो यहाँ पे देखिए जमाबंदी अगर बड़े अंकल के नाम पे है ना तो ये सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात है। अब जमीन देखें ना आप, तीन टुकड़ा में बटा हुआ, मान लेते सबका अपना अपना पार्ट बट बन गया, लेकिन जमाबंदी ये इसका मतलब होता है ना तीनों का एक ही जमाबंदी वाला जो है ना, तीनों का सबको हिस्सा तो मिला हुआ ना, लेकिन जमाबंदी संख्या जो है इन इस पे नाम एक ही का है, बस ये मान लेते हैं बीच वाले का नाम है, ठीक है। अब बीच वाला जमाबंदी, अब वो देखिए तो बीच वाला ही मेन मालिक है, सरकार के सामने कौन मालिक, तो बीच वाला। तो इसको अब अलग अलग कराने के लिए सी ओ के पास पहले आवेदन कर दीजिए कि ऐसा ऐसे जो है समस्या है, ठीक है। और अगर सबका सहमति होता है तो ठीक है, नहीं सहमति होता है तो आप जो है अपना अलग फिर भी करवा सकते हैं। आप डी सी एल आर से जो भी जमीन पे जो जो है, ठीक है, और जिनके नाम से जमाबंदी कायम है, जमीन तो पहले सबका था, ठीक है, तो आप वहां से जो है वो बंटवारा का जो है एक तरह से केस भी कर सकते हैं। छोटा होता है, इसको केस वर्ड से ऐसा नहीं घबराइए नहीं कि हम केस कर रहे हैं वो कर रहे हैं, बिल्कुल छोटा सा होता है। आप वहां से नोटिस करवाएंगे कि हमको ऐसे दिक्कत हो रहा है, तो ये भूमि सुधार विभाग है, वो आपका सॉर्ट आउट वहां से हो सकता है। अगला सवाल जो है धनंजय पासवान जी पूछ रहे हैं, अगर गैर मजरूआ जमीन बिहार सरकार बीस वर्षों से कब्जा है, जोत आबाद है, लेकिन कोई भूमि बंदोबस्त परवाना बना लिया है, तो उस जमीन मेरे नाम से परवाना बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है, सी ओ के पास बन सकता है और सी ओ साहब चाहेंगे तो बना सकते हैं आपको, अगर आपके कब्जे में है, ठीक है। और तो अब सी ओ के पास आवेदन करें, बीस साल का सा, से आपका कब्जे में है तो आप आवेदन करेंगे तो बिल्कुल आपका हो सकता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगा इसमें। अगला सवाल देखते हैं सर, इनका इनका जो रिप्लाई जल्दी दीजिएगा सर। आ, बिल्कुल जो जो है ये पूछ रहे हैं कन्हैया कुमार महतो। देखिए कन्हैया जी बिल्कुल जो है जवाब सबका मिलेगा, थोड़ा देर हो लेकिन सवाल का जो जवाब है ना सबका आएगा। और जो लोग सोचते हैं कि अर्जेंट में हमको तुरंत जवाब मिल जाए, वो चाहे तो ज्वाइन करके आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, बात कर सकते हैं। हम आपको जो है बेस्ट सजेशन देंगे कि आपको क्या करना चाहिए और आ, सही तरीका सही मार्गदर्शन आपको बताने का प्रयास करेंगे।
सर मेरे पिताजी उन्नीस सौ पंचानवे में मेरे माताजी के नाम से जमीन लिया था, उस जमीन पे पुराना खेसरा सही लिखा है, नया खेसरा गलत है, पुराना सही है नया गलत है। जमीन का मोटेशन भी हो गया है, तो इसका सुधार कैसे करें? देखिए जमीन का जो पुराना खेसरा जो है ना, आप जो भी जमीन खरीदे थे, जो पुराना है ना, मान लेते हैं वो जो है आपका सही है, मान लेते हैं पुराना एक सौ बावन है और नया जो है वो एक सौ पैंतालीस है, लेकिन यहाँ पे आपका एक सौ छियालीस हो गया, लेकिन आपका जो यही दोनों होना चाहिए था, लेकिन हो गया क्या एक सौ बावन और एक सौ छियालीस, यानी गलत हो गया, ठीक है, ऐसा हो गया। तो ये सही वाला ये गलत वाला है। अब लेकिन आपने जो रसीद कटाया वो क्या कटाया, ये चीज देखना है कि आपने ये सही वाला रसीद कटाया कि नहीं कटाया। अगर आपका रसीद सही वाला कटा हुआ तो अभी जो है आ, अभी जो एक तरह से नया सर्वे में जो है आपको जो सही वाला है ना उसी पे आपका सर्वे हो जाएगा, तो दिक्कत आपको नहीं होगा, सर्वे में आ, सुधार हो जाएगा, ठीक है, अगर आपने रसीद सही कटाया तो। अगला सवाल है, ये पूछ रहे हैं सुजीत राम जी, गुड इवनिंग। अरे गुड इवनिंग। यहाँ पे ये पूछ रहे हैं मैं सीतामढ़ी से हूँ और ये जो है ना ये एरिया ग्रामीण है, और सर मेरा प्रॉब्लम है कि मैं जिस जमीन पे रहता हूँ वह बिहार सरकार है, पर मेरा मेरा मैं खरीदा हूँ, ये अपने नाम पे कैसे कराएं? खेसरा नंबर है और यहाँ ई एस पी जो है ना वो खर्चा आएगा, इसमें क्या खर्चा आएगा प्लीज बताएं। सबसे पहले जो आप जो जमीन खरीदे हैं ना, तो अगर खरीदे हैं तो आपके पास पेपर होगा तो उसको ऑनलाइन करवा दीजिए, ठीक है। और इस बात के लिए अगर वो आप जानते हैं कि वो जमीन जिस पे है बिहार सरकार है, तो आप सी ओ के पास आवेदन कीजिए और उसमें बताइए कि हम इस पे रहते हैं, बहुत दिन से रहते हैं, आपको अगर वहां से बंदोबस्त कर दिया जाएगा, ठीक है, तो आ, तो ये चीज जो है ना आ, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको ऐसा सी ओ के पास कर दिया जाता है तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगा आपको, आ, जो है कोई समस्या नहीं आएगा इस पे, ठीक है। अगर खेसरा नंबर भी है, सारा चीज उसमें मेंशन करके उनको एक एप्लीकेशन जैसे आवेदन करके मिलिए और सारा बात बताइए, तो फिर आपको वो बेहतर सलाह देंगे, ठीक है। हो सकता है आपका बंदोबस्त कर दें, ठीक है। तो आपका अगर वो रसीद कट जाएगा तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर आप लोगों का भी प्रॉपर्टी से संबंधित कोई सवाल है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, हम वीडियो के माध्यम से जो है बेहतर सलाह मशवरा जो भी है आपको देने का प्रयास करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।